नमस्कार जहीन मैं हूरानक रंतंतर देख रहें आप और इंडियन टीम के बारे में यही कहा जा रहा है कि आने वाले टाइम में हम दो टीमों को खेलते हुए देखेंगे वैसे तो हम पिछले साल अलरेडी दो टीमों को खेलते हुए देख चुके तक पता चल ही गई होगी मलब अभी सीरीज खतम भी नहीं लेकिन सिलेक्टेर्स को यह समझ में आ गया है कि डिसब पंत के हाथ में टीम का हाथ सौपने से बहतर हाथ टीम इंडिया के पास है और जब बापको लड़की का हाथ सौपने के लिए सरकारी नौकरी वाला मिल रहा ह इंडिया के आयरलेंट ओर और उस टीम के बारे में हम बाद में बात करेंगे लगी फिलाल साउथ अबरीका पर फोकस शिफ्ट करते है क्योंकि भारत के पूर वसे सीरीज भारत के पश्चिम में शिफ्ट हो चुकी है विशागा पटनम में समुद्र की ठंडी ठंडी हावा पूरे शर कुमार तो खैर शुरू से नंबर एक गेंद बाजी कर रहे है और अभी तक इस सीरीज के बेस्ट गेंद बाज है लेकिन पिछले मैच में आरशल पटेल और चहल ने भी बहतरीन कमाल दिखाया है दूसी तरह बले बाजी में ओवर आल भले ही वारत का प्रतरशन अफरीका से 19 रहा हो लेकिन इशान किशन अभी तक इस सीरीज के आईस रन स्कोरर है इनके अलावा स्रेय सेयर और गायकवार भी टॉप 5 में फीचर होते है इसका मदलब यह है कि अगर भारत को जीतना है तो टॉप ओडर के उपर बहुत जिममेदारी है और इन तीनों को ए पर लिंक दिया है माई 11 सरकल अप का उस पर क्लिक करके इस अप को डाउनलोड करो 1500 रुपे 1500 रुपे का जॉइनिंग बोनस और पहले डिपॉसिट पर 20% कैश बैक मिलेगा आपका ही फायदा ही फायदा है वीडियो के एंड में मैं आपको टीम बना के भी बता दूँगा आ उसी तड़ा जिस तड़ा से साउथ अफरीका की एड़म मार्करम ने अपना कोवीड नेगटीव रिजल्ट डाउनलोड कर लिया होगा उनका आइसोलेशन खतम हो चुका है लेकिन हो साउथ अफरीका वापस लॉट चुके है उपर से कुईंटन डिकॉक की इंजरी ने इन इंडिया ने यहाँ पर साड़े मैच दूसरी बार बैटिंग करते हुए ही जीते हैं जी हमें डाज कोट के मैदान की बात कर रहा हूँ ठीक है लेकिन हम चाहते हैं कि आप जरूर जीतो कैसे माई 11 सर्कल अपर टीम बना के कडोड रूपय आप जीतोगे नो तो भाई को सब पटेल और कगीस और अबाड़ा कैप्टन में बना रहा हूँ इसान किशन को जब क्यूब कप्तान होने वाले प्रिटोरियस तो वही अपना काम बनता बहार में जाये जंता ये वाला हिसाब हमारा नहीं है इसलिए अगर टीम बनाने में कोई दिक्कत आरी है तो भेजी और इंडिया जीट जाएगी क्या लगता आप बाए बाए जाहिंट